जब से विराट कोहली ने RCB की कप्तानी छोड़ने का फैसला लिया है, तब से ही RCB के अगले कप्तान कौन होंगे, इस पर कयास लगाए जा रहे हैं। हालाँकि अभी भी ये बात साफ नहीं हुई है कि RCB का अगला कप्तान कौन होगा, लेकिन इन सब बातों के चलते अगले कप्तान के लिए कुछ खिलाड़ियों के नाम जरूर सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर साउथ अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज Dale Steyn ने भी टिप्पणी कर दी है। तो कौन से हैं वो खिलाड़ी और क्या कुछ कहना है स्टेन का, देखिए इस वीडियो में। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के कप्तान विराट कोहली ने आईपीएल 2021 के बाद RCB की कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद से ये सवाल काफी चर्चाओं में है कि विराट की जगह कौन लेगा। अब इस क्वेश्चन के चलते साउथ अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज Dale Steyn का कहना है कि RCB के अगले कप्तान KL Rahul हो सकते हैं। KL Rahul अभी पंजाब किंग्स के कप्तान हैं। आपको बता दें कि Dale Steyn ने विराट कोहली की अगुवाई में RCB की तरफ से कई मैच खेले हैं। Dale Steyn ने कहा है कि अगर RCB लंबे समय के लिए कप्तान देख रही है तो उन्हें अपनी सीमाओं के अंदर दावेदार देखना चाहिए। मेरे पास जो नाम है वो RCB का एक पूर्व खिलाड़ी है, वो KL Rahul है। मुझे लगता है कि वो अगले साल नीलामी में वापस बैंगलोर में आने वाले हैं। आपको बता दें कि KL Rahul का RCB की तरफ से टॉप ऑर्डर में कोहली के साथ रिकॉर्ड अच्छा रहा है, लेकिन वो चोट की वजह से साल 2017 में आईपीएल में हिस्सा नहीं ले पाए थे। साल 2018 में RCB ने उन्हें रिलीज कर दिया, जिसके बाद पंजाब किंग्स ने उन्हें 11 करोड़ रुपए में खरीदा था। दरअसल पंजाब ने राहुल को साल 2020 में कप्तान नियुक्त किया था। अब मौजूदा समय में RCB के कप्तान के लिए जितने भी कयास लगाए जा रहे हैं, उनमें एक सच ये भी है कि राहुल के अलावा एबी डिविलियर्स को भी RCB के अगले कप्तान के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन स्टेन का इस पर अलग मानना है। जब स्टेन से उन्हें कप्तान बनाए जाने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, डिविलियर्स यकीनन एक बहुत अच्छे लीडर हैं, लेकिन शायद RCB भविष्य की तरफ देखेगी और एक भारतीय खिलाड़ी को कप्तान बनाना चाहेगी। मुझे नहीं लगता कि एबी डिविलियर्स के साथ जाना सही होगा। वो एक असाधारण खिलाड़ी हैं, लेकिन वो अपने करियर के आखिरी पड़ाव पर हैं। तो वहीं अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि आखिर में RCB की कमान कौन संभालेगा और साथ ही पूर्व खिलाड़ी Dale Steyn की KL Rahul को कप्तान बनाने की बात सच हो पाती है या नहीं।